शिव शक्ति महिला मंडल के तत्वावधान में संगीतमय शिव महापुराण कथा का सात दिवसीय आयोजन durg गया नगर स्थित समिति के प्रांगण में किया जा रहा है। इस सात दिवसीय शिव महापुराण कथा में पंडित पूरन प्रसाद शर्मा अपने श्रीमुख से कथा का सार श्रद्धालुओं को श्रवण करा रहे हैं। यहाँ रोजाना सैकड़ों की संख्या में श्रद्धालु उपस्थित होकर कथा का श्रवण कर रहे हैं। जन कल्याण का उद्देश्य लिए भक्तिमय भव्य संगीतमय आयोजन शिव महापुराण कथा ज्ञान यज्ञ सप्ताह का आयोजन शिव शक्ति महिला मंडल द्वारा किया जा रहा है। 22 अप्रैल से प्रारंभ हुए इस भक्तिमय आयोजन का समापन 28 अप्रैल को होगा। कथा के तीसरे दिन पंडित पूरन प्रसाद शर्मा अपने श्रीमुख से कथा का सार श्रद्धालुओं को श्रवण कराते नजर आए। बता दें, इस भक्तिमय आयोजन में श्रद्धालु रोजाना बड़ी संख्या में उपस्थित हो रहे हैं। आयोजनकर्ताओं ने आयोजन का उद्देश्य बताया तो वहीं पंडित पूरन प्रसाद शर्मा ने आयोजन की जानकारी दी।
शिव महापुराण का आयोजन रखा गया है 22 तारीख से 28 तारीख। हमारे गया नगर वार्ड चार मुक्तिधाम संकट मोचन हनुमान जी मंदिर के प्रांगण में हमारे गया नगर के समस्त दानदाताओं के सहयोग से, durg हमारी नगरी के सहयोग से, सभी दानदाताओं, धर्म धर्म प्रेमियों के सहयोग से हम लोग शिव महापुराण का आयोजन कर रहे हैं। आज माँ पार्वती की जन्म उत्सव।
महादेव। भगवान भूत भावन भोलेनाथ की कथा जो है, जल कल्याण, मानव कल्याण एवं जीव जंतु के कल्याण के उद्देश्य से भगवान शिव महापुराण की कथा आज सुंदर दक्षिण मुखी हनुमान जी प्रांगण पर शिव शक्ति महिला मंडल द्वारा दूसरी बार कथा होने जा रहा है। जो कथा करने का उद्देश्य ये है कि भगवान शिव जी की कथा को जोड़ने से मानव जीवन कल्याण होता है, जीव जंतु का कल्याण होता है, जिसमें आज समस्त माता बहनों के द्वारा बड़ी ही मेहनतों के द्वारा समस्त भक्तों के आशीर्वाद से भगवान शिव महापुराण की कथा हो रहा है, जिसमें पूरे नगर के दानदाताओं का पावन सहयोग है। और मेरा कथा जो है लगातार हर साल durg नगरी में चलता ही रहता है। इस साल मेरा ये छठवां शिव महापुराण का कथा है, जो आज वार्ड नंबर चार, गली नंबर चार, गया नगर मुक्ति धाम के प्रांगण में भगवान भूत भावन महादेव जी की कथा होने जा रहा है। और मेरा मुख्य उद्देश्य है कि आज भगवान भूत भावन भोलेनाथ जी की कथा करने से हमारा जो जीवन है हम स्वयं तरते हैं और भगवान महादेव जो हैं समस्त जीव जंतुओं को, भक्तों को तारते हैं। और भगवान महादेव जो हैं सब गरीबों का देवता है। एक लोटा जल, एक बाल्टी जल चढ़ाने से भगवान महादेव जी प्रसन्न होते हैं। अर्थात भगवान महादेव को प्रसन्न करने के लिए सबसे बड़ा सोच है कि हमारी मन को अर्पण करना।
क्योंकि तन मन धन सब कुछ तेरा प्रभु, तेरा तुझको अर्पण। अगर हम भगवान को अपना मन अर्पण कर देंगे तो हमारा ये मानव जीवन कल्याण हो जाएगा। और मेरा उद्देश्य है कि महादेव की कृपा से जितने भी भक्त जो हैं दानदाता है, जितने भी सुन रहे समस्त भक्तजनों का कल्याण हो जाए, समस्त जीव जंतु का कल्याण हो जाए। इससे प्रेत योनियों का भी उद्धार होता है। जिस स्थान पर भगवान शिव महापुराण की कथा होता है वो जगह भी पवित्र हो जाता है, वो युग भी पवित्र होता है, वो क्षेत्र जहाँ तक के माइक की आवाज़ जाता है, समस्त गांव शहर देवी देवता प्रसन्न हो जाते हैं और समस्त देवी देवता का आशीर्वाद कराने वाले को भी मिलता है और जो भागवत सुन रहा है उसको भी मिलता है, जो शिव पुराण सुन रहा है उसको भी मिलता है। उनके करने से ये मानव जीवन जो है कृतार्थ हो जाता है, कृतार्थ हो जाता है। हर हर महादेव।
इस सात दिवसीय शिव महापुराण कथा ज्ञान यज्ञ सप्ताह का समापन 28 अप्रैल को होगा। समापन अवसर पर भी भव्यता से भोग भंडारे का आयोजन किया जाएगा। ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.